Okay, आपके शॉप की फेमस आइटम है ये तो।
का दो डिफरेंट गेट है, एक तो यहाँ से है, बड़ी पोल कहलाता है, ये अलाउ नहीं है सर,
अच्छा, कैमरा भी लाना है।
रिकॉर्डिंग अलाउ नहीं है इनका।
हर हर Mahadev. Hello everyone, good morning, welcome to my channel Sagar Kadian vlogs. Hope आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस, नया दिन नई शुरुआत, और अभी हम जो राइट now खड़े हैं वो खड़े हैं यहाँ के सबसे प्रसिद्ध और पुराने मंदिर, जो कि है 500 साल पुराना। ये आप मेरे पीछे देख रहे हो। और अभी सबसे पहले सुबह उठते ही हम मंदिर में चलेंगे, दर्शन करेंगे आज, और आपको भी अंदर से दिखाएंगे अगर अलाउ हुआ तो फोटोग्राफी। तो let's see, चलो चलते हैं, लेते हैं हरि का नाम। तो गाइज़, यहाँ की एक हिस्ट्री, आप जितना भी ये कंस्ट्रक्शन देख रहे हो, ये जितने भी पत्थर हैं, ये कोई भी सीमेंट इसमें इस्तेमाल नहीं करी गई है। बिना सीमेंट के ये ऐसा स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है। अरे आकृति देख रहे हो आप, कितनी ही सुंदर है, कितना ही पुराना। और जितना भी ये यूज़ हुआ है सिर्फ स्टोन है, सिर्फ पत्थर। यहाँ बताते हैं कि बाहर से भी कुछ इंजीनियर्स आए और उन्होंने देखा कि ये किस तरीके से पूरा का पूरा स्ट्रक्चर खड़ा हुआ है और इसमें कोई भी सीमेंट वगैरह की ऐसी कोई भी चीज़ इस्तेमाल ही नहीं करी गई, और उसके बावजूद भी इतने सालों से, 500 साल से एज it is खड़ा हुआ है। अद्भुत यार, इसी को बोलते थे टेक्नोलॉजी, इसी को बोलते थे शक्ति और सुंदरता। तो अब चलते हैं अंदर मंदिर में, और ये है, आप आराम से पॉज करके पढ़िएगा।
तो जस्ट अभी मंदिर से वॉकिंग डिस्टेंस है, वो आप मेरे सामने देख रहे हैं, वो है टेंपल। यहाँ से मुश्किल से वॉकिंग डिस्टेंस, और हम पहुँच गए हैं पैलेस पे, जो कि आप हमारे सामने देख रहे हो। अब यहाँ पे लेफ़्ट में हमारे टिकट काउंटर है। ये सारे इसके सिटी पैलेस के चार्जेस दे रखे हैं इन्होंने। एडल्ट्स है 300 पर पर्सन, चाइल्ड 100 रुपीज़। वैलिड आइडेंटिटी आपके पास, अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको सिर्फ 100 रुपये पे करना पड़ेगा। तो गाइज़ हमने अभी जो हमारी टिकट्स थी वो ले ली है। इस तरीके के हमको यहाँ पे टिकट्स मिलती है 300 रुपये पर हेड। ये है Udaipur palace और यहाँ से एंट्री होगी अभी, तो चलते हैं अंदर। तो अब जैसे हमारे सामने ये 3 गेट देख रहे हैं, ये 3 गेट बनाए थे वास्तु को देखते हुए, ब्रह्मा विष्णु महेश। आप जैसे देख रहे हो ये है महल, और ये जो आप देख रहे हो चेन्स वगैरह, यहाँ पे हाथियों को बांधा जाता था। तो गाइज़ ये जो आप ये देख रहे हो ये पहाड़ को ढका हुआ है वॉल के द्वारा। सो this is the शाही चिन्ह जो यहाँ का होता था पुराना, और ये सारा गोल्ड से बना हुआ है गाइज़। तो गाइज़ ये है हाउस ऑफ मेवाड़, पुरानी हिस्ट्री। सबसे पहले जो राजा थे वो थे बापा रावल जी। जैसे कि आपको ये नज़र आ रही होगी पतली सी गैलरी, तो उस टाइम महल के अंदर ये पतली इसलिए बनाई जाती थी कि आपकी दुश्मन जो आए उनको आप आराम से पराजित कर सकें एक एक करके। और ये जो इतनी भी टाइल्स थी ये उस टाइम इंग्लैंड से मंगवाई गई थी, जो कि इसमें यूज़ रखी हैं। ये पुराने टाइम के बर्तन, उस टाइम इसमें खाना बनाया जाता था। तो हमने पैलेस पूरा एक्सप्लोर कर लिया काफ़ी अच्छी तरीके से। हमने एक्चुअली क्या है इस बारी अंदर गाइड लिया था, तो गाइड ने बहुत अच्छे से समझाया। तो एक्चुअली क्या है वहाँ पे वीडियोग्राफी अलाउ नहीं थी, इस वजह से मैं आप लोगों को अंदर से नहीं दिखा पाया। बट हाँ, रिकमेंडेड ज़रूर करूँगा, आप एक बार ज़रूर आएँ। एंड यहाँ पे जब भी आएँ आप, कोई भी पैलेस में अगर आप आएँ तो गाइड करें गाइज। रीज़न बीइंग जो गाइड होते हैं ना यार, उनको काफ़ी डिटेल्स में पता होते हैं वहाँ की स्टोरीज़, जो जो चीज़ें अंदर शो होती हैं, तो वो बहुत अच्छे से गाइड कर पाते हैं हम लोगों को। जैसे क्या है, हम लास्ट कहाँ गए थे?
जोधपुर
जोधपुर। तो क्या हुआ, जोधपुर में हमने खुद पर्सनल मेहरानगढ़ किला हमने एक्सप्लोर किया, बट उतने अच्छे से नहीं हमें वहाँ पे समझ आया।
मेहरानगढ़ किला। ऐसा है ना, अभी हम बिना गाइड के जाएंगे तो जस्ट दीवारें देख के वापस आ जाएंगे, और गाइड हमारे साथ जाएगा तो पूरी हिस्ट्री बताएगा कैसे क्या होता था।
बस जो वहाँ पे जो पिक्चर्स हैं वो थोड़ा बहुत, और ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था।
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है गाइज। तो आप कभी भी आओ, ठीक है, तो आप ज़रूर गाइड लेना है।
पैसा वसूल होया, पैसा कुछ नहीं है, क्या करेंगे
और गाइड का चार्ज भी ज़्यादा नहीं है यार, और तकरीबन ही लगा लो उन्होंने अपने 2 घंटे का समय दिया, 2 घंटे में उन्होंने हमको सारा टूर करा दिया, सारा कुछ डिटेल में बहुत अच्छे से उन्होंने स्टोरी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया। और चार्जेस भी ठीक है यार, 500 रुपीज़। तो चलते हैं, सबसे पहले यहाँ से करेंगे कुछ शॉपिंग और फिर अपने सीधा गाड़ी के पास। और टाइम क्या हो गया यार, टाइम एक तो ये घड़ी साथ नहीं देती, 1 बज गया, साथ ही नहीं देती यार। मैं ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, स्क्रीन में टाइम ही नहीं आ रहा। कोई बात नहीं, होता है कई बारी। भाई सपोर्ट करो तो महंगी वाली घड़ी लेंगे, एप्पल वॉच
ढंग की लेंगे, कंपनी की ओरिजिनल।
कंपनी की ओरिजिनल। अभी क्या करें यार, डुप्लीकेट माल चलाना पड़ रहा है। और ये भी गाइस गिफ्ट दी हुई है, खुद से नहीं ले पा रहे हैं अभी, क्या करें, ट्रैवल इतना करना पड़ता है, सारा तो वहीं खर्च हो जाता है हमारा।
हाँ
तो चलते हैं फटाफट से गाड़ी में और निकलते हैं अपने घर की ओर। तो गाइस इस टाइप की प्रिंटेड जो शर्ट्स हैं वो यहाँ की फेमस हैं काफ़ी। अगर आप आओ तो आप देख सकते हो ये कलेक्शन क्या है, ज़्यादातर आपको यहीं देखने को मिलेगी, ये हमारे वहाँ पे दिल्ली साइड में नहीं है। और बच्चों की भी है, नो डाउट यार, काफ़ी अच्छी कलेक्शन है।
1 hour later.
तो गाइस हम अपने हॉस्टलर से निकल चुके हैं पार्किंग की ओर, और हमारी गाड़ी डिसबैलेंस, ये कैसा लग रहा है? तो आज हाथ गाड़ी खींच रहे हैं हम, हाथ गाड़ी खींच के अपना अपना सामान ढो के पार्किंग तक पहुंच रहे हैं। और बस लास्ट व्यू इस लेक का, उसके बाद गाड़ी में बैठेंगे और निकल जाएंगे वापस घर की ओर। आज तो यार मौसम भी ये लगा लो पूरा सनी हो रखा है, बहुत तेज़ धूप है, बट ठीक है, 2 दिन इसने हमारा बहुत साथ दिया भाई। तो गाइस पहुंच गए हैं अपनी पार्किंग में और वो खड़ी अपनी कार। नो डाउट यार पार्किंग बहुत सही है। जहाँ हमारा हॉस्टलर था गाइस वहाँ से तकरीबन यूँ लगा लो ये होगी 100 मीटर बस, ज़्यादा दूर नहीं थी। तो ये खड़ी अपनी कार सेफ बिल्कुल। फटाफट से गाड़ी में सामान रखते हैं और निकलते हैं। तो पार्किंग से हम निकल लिए हैं फतेह सागर लेक की ओर। और गाइस यहाँ पे देखो 2 रुपये साइकिल, यहाँ पे आप साइकिल भी अपनी पार्क कर सकते हो 2 घंटे सिर्फ 2 रुपये सिर्फ मात्र। एक्चुअली क्या है ये यहाँ का जो काइंड ऑफ MCD है, सरकारी पार्किंग है और काफ़ी सही पार्किंग है। अगर आप यहाँ नियर बाय कुछ एक्सप्लोर करना चाहते हो, आप पैलेस जाना चाहते हो तो आप यहाँ पे अपनी गाड़ी पार्क करो और बाय वॉक आराम से आप घूमते फिरते मार्केट वो जा सकते हो। तो आप ये देख रहे हो, ये मेरे है सामने आ गया है फतेहपुर, नहीं फतेहपुर,
अरे कहना क्या चाहते हो?
फतेह सागर लेक, हाँ। No parking, okay guys parking हम यहाँ नहीं लगा रहे हैं, पर नो डाउट यार बहुत खूबसूरत लग रही है।
तो गाइज़ यहाँ पे ये है, ये स्पीड बोट 236 रुपीज़, स्पीड बोट 236, इस तरीके का है। यहाँ पे पार्किंग वैसे अलाउ नहीं है, पार्किंग अभी हम ढूंढते हैं यहाँ पे। और ये अपना ऐसे कैमल राइड वगैरह भी यहाँ पे होती है। ये फ़ोटोशूट चल रहा है भाई।
A few moments later.
तो जस्ट अभी आउटर निकल रहे थे तो यहाँ पे हमने देखी है अरोड़ा नमकीन एंड चाट। तो अभी यहाँ से पूछते हैं क्या कुछ खाने का यहाँ का लोकल है यार, बढ़िया। ये क्या चीज़ है भाई जी?
ये सर पालक चाट है,
पालक चाट। ओके, आपके शॉप की फेमस आइटम है ये। तो गाइज़ ये है पालक चाट। और ये चीज़ भाई जी?
ये मटरी चाट,
ओके, और ये बेसिक कचौड़ी, ये आप प्याज कचौड़ी सब्जी के साथ देते हैं चटनी डाल के?
दही चटनी के साथ और चटनी के साथ।
ओके, 1 2 3 तीनों प्लेट बना दो। एक हाँ ये और एक कचौड़ी। हाँ,
5 hours later.
Jaipur अभी तकरीबन बचा हुआ है यार, पार्किंग ढूंढे पहले सबसे। यहाँ से तकरीबन जयपुर बचा हुआ है 28 किलोमीटर दूर। और यहाँ से जो हमारा नेविगेशन है गाइस वो दिखा रहा है 5 किलोमीटर राइट, क्योंकि हम मुंबई एक्सप्रेसवे से जाने वाले हैं। तो मैंने और प्रेम भाई ने सोचा कि सबसे पहले हम डिनर कर लेते हैं। डिनर टाइम भी हो रहा है 8:48। आप अपन बोलेगा। तो 5 घंटे के आसपास बाद हमारी ब्रेक लगी है और अभी राइट now हम जयपुर से हैं, तकरीबन 28-30 किलोमीटर पहले हम पहुंच गए हैं गाइस। हाईवे किंग का खाना चूक ना जाना, तो हम ये खाना बिल्कुल नहीं चूकेंगे, खाना खाएंगे और फिर मुंबई एक्सप्रेस वे पकड़ेंगे और सीधा घर।
वो पकड़ेंगे टापो टाप।
और गाइस ये जो आप कंस्ट्रक्शन देख रहे हो, ये जस्ट यूँ लगा लो मेरे हिसाब से साल 1.5 साल पहले ही बिल्ट हुई है ये, और बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। यहाँ के जो लोकल्स हैं वो भी यहाँ पे आते हैं और काफ़ी सारे आउटलेट्स खोल दिए हैं यहाँ पे, नो डाउट बढ़िया है। तो चले प्रेम ब्रो, कैसा रहा है?
हाँ चलो, बढ़िया लग रहा है यार, बढ़िया बढ़िया।
तो गाइज नो डाउट जिस हिसाब से आप ये देख रहे हो कंस्ट्रक्शन इतनी बड़ी ह्यूज लग रही है, उस हिसाब से खाना भी हो।
हाँ, ये कंस्ट्रक्टर है बड़ा बढ़िया, होटल रूम्स वगैरह सब चीज़ें
तो यहाँ पे गाइज ये है कि if in case अगर आप लंबे ट्रिप पे कहीं जा रहे हो या आपको स्टे करने का है तो you can stay also here. Rooms तो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं नो डाउट।
काफ़ी सारे।
चलो बाय 2 गेट 5। हमने अभी यहाँ का जो स्पेशल थाली है, एक ही थाली आती है, वो ऑर्डर किया है ये वाला। मतलब इसका टेस्ट तो नो डाउट बढ़िया है। ये खाते हैं और फटाफट निकलते हैं आगे की ओर, क्योंकि एक टाइम घड़ी 9:05, 9 बज चुके हैं और अभी भी तकरीबन यूँ लगा लो हमको 5 साढ़े 5 घंटे और लगेंगे अभी। तो देखते हैं।
तो दौसा से अब हम मुंबई एक्सप्रेसवे पे चढ़ रहे हैं गाइज, और अब यहाँ से तकरीबन अपना घर दिखा रहा है 250 किलोमीटर के आसपास। और लगातार यूँ लगा लो जयपुर से बारिश चालू हुई थी और अभी भी बारिश आगे देखो कितनी बारिश मिलेगी हमको। हमारी कार वैलिड है गाइज। अब मुंबई एक्सप्रेसवे चढ़ चुके हैं। अब आपको वैसे तो यार ये रूट मैंने देखा हुआ है। वाह वाह टूल वाह। तो गाइज हम अब दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे अब क्रॉस कर लिया है, मतलब हमारा जो एग्जिट हो चुका है बस। अब ये जो टोल है, अब यहाँ से नीचे जो लोकल सोना रोड है उसको लेते हुए गुड़गांव, गुड़गांव से फिर सीधा दिल्ली। और टाइम हो चुका है रात के 1, मतलब ये लगा लो हम टाइम से पहले ही पहुँच जाएंगे। इसमें शो कर रहा था गाइस 3 बजे, बट अभी शो करने लगा है 2:13। तो ठीक है यार, काफ़ी फ़र्क पड़ता है इस रोड से। बस हम वेट कर रहे हैं कि कब ये मुंबई तक पूरा जो रोड है बने और हम दिल्ली टू मुंबई कवर करें डायरेक्ट इस पर। और काश बाइक भी इस पर अलाउ होती यार, नो डाउट अलग ही फील होता, बट कोई नहीं, एक बारी जब ये पूरा कवर हो जाएगा तो इससे एक बारी मुंबई भी एक्सप्लोर करके आएंगे। हम टोटल हमारा राउंड अबाउट हो गया है 1620 किलोमीटर हमने टोटल 1620, हाँ 1620। और प्रेम भाई को ड्रॉप कर दिया है। टाइम हो गया रात के 2। तो बस अभी करते हैं अलविदा।
उस दिन भी 2 बज रहे थे, याद है?
ओके हाँ। तो गाइज पता नहीं ऐसा कुछ हो रखा है। अभी लास्ट हम आए थे, कहाँ से आए थे?
लैंसडाउन से, लैंसडाउन।
लैंसडाउन से, जब भी रात के 2 ही बजे थे और अब भी रात के 2। सिस्टम समझ नहीं आ रहा, हम निकलते हैं किस टाइम और पहुँचते हैं 2 ही बजे। तो गाइज ठीक है, फिर हम भी बस यहाँ से फटाफट भाई को छोड़ के और निकलते हैं घर। तो ये वाला ट्रिप हमारा ऑलमोस्ट अच्छा रहा। बारिश ने तो समा बांध दिया, रास्ते में बहुत ज़्यादा बारिश थी, इस वजह से एस्टिमेटेड टाइम से हम पहले 1 घंटा पहले ही आ गए हैं। तो ओवरऑल स्पीड सही थी।
तो आज का व्लॉग करते हैं यहीं एंड, और कल सुबह उठ के नई ट्रिप का प्लान करते हैं।
यही एंड ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।